Welcome back everyone and इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे मामाअर्थ के आईपीओ के बारे में। देखिए आज लास्ट डेट है यहाँ पे मामाअर्थ के आईपीओ को सब्सक्राइब करने की। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के, तो मामाअर्थ तो इनका एक की ब्रांड है, इसके अलावा कंपनी के पास में और भी ब्रांड्स हैं यहाँ पे जो आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के रेवेन्यू की, तो देखिए रेवेन्यू के अंदर एक बहुत ही अच्छी जंप देखने को मिली है हमें ओवर द इयर्स, क्योंकि इन्होंने जो मार्केटिंग पे स्पेंड किया है वो बहुत अच्छा था, जिस मार्केट को इन्होंने टैप किया है वो बहुत अच्छा था, एंड प्रोडक्ट्स की भी जो परफॉर्मेंस थी वो up to the consumer expectation थी, which is again a good thing, जो एक मेजर फैक्टर रहा है यहाँ पे इनकी रिपीट सेल्स के अंदर। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के 2021 पीरियड में, तो देखिए वहां पे आपको एक मेजर लॉस देखने को मिल रहा होगा, बट ये इस वजह से है क्योंकि कुछ प्रेफरेंस शेयर्स जो हैं वो रिडीम हुए थे उस पीरियड में, जिसकी वजह से यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कंपनी ने एक लॉस फेस किया था। अदरवाइज कंपनी जो है क्लोज टू ब्रेक इवन रही है एंड कुछ क्वार्टर्स के अंदर इनफैक्ट कंपनी ने प्रॉफिट भी बनाया है, but as a new age startup यहाँ पे मार्केटिंग एक्सपेंड जो है वो ज्यादा करना ही होता है ताकि आप अपने मार्केट को केटर कर सकें। अब देखिए यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट वैल्यूएशन मैट्रिक्स है जिनको आपको देखना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे अगर आप टोटल एसेट्स देखोगे कंपनी के तो वो 1000 करोड़ के आसपास हैं, जिसमें 200 करोड़ के एसेट ऐसे हैं जो इनटैंजिबल एसेट्स हैं, जिसके अंदर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड यहाँ पे गुडविल के कंपोनेंट्स हैं। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं वैल्यूएशन की, तो कंपनी 10,000 करोड़ का वैल्यूएशन इंट्रोड्यूस कर रही है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डेफिनेटली एक हायर साइड पे वैल्यूएशन देखने को मिलेगी। प्लस अगर आप यहाँ पे करंट पी और फॉरवर्ड पी को देखोगे तो उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पे जो वैल्यूएशन है वो थोड़ी सी आपको हायर रेंज पर ही देखने को मिलेगी। अगर हम लोग यहाँ पे आईपीओ डेट्स की बात करें तो आज लास्ट डेट है आईपीओ को अप्लाई करने की, एंड इसके अलावा जो अलॉटमेंट एंड यहाँ पे इशू डेट है वो आपके स्क्रीन पर आ रही होंगी। देखिए आज का जो सब्सक्रिप्शन डे डेटा है वो आपके स्क्रीन पर अभी अपडेट हो गया है एंड सेकेंड नवंबर को क्लोजिंग के बाद जो है वो ऑलमोस्ट 5:30 के बाद में अपडेट होगा। देखिए यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स की अगर हम लोग बात करें तो उनकी तरफ से सेकेंड डे डेटा के अंदर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला है, क्योंकि यहाँ पे जो नाइका के साथ में हुआ था मुझे लगता है वो एक इंपॉर्टेंट लेसन था सारे ही रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए। एंड बाकी देखते हैं आज का डेटा किस तरीके से रहता है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next episode.